हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi IAS में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर आज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा calendar ऑफिशियल जारी कर दिया गया है। तो Official calendar यहाँ पर आप जाके वहाँ पर वेबसाइट पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो नीचे Telegram का लिंक दिया गया है मेरे चैनल का, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर मैं इसको अपलोड कर दूँगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दो चीज़ें आपको देखना है, मेनली बच्चे इस चैनल से यही वाले जुड़े हैं। सम्मिलित राज्य प्रवर्ष अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2024, मतलब इसका कहने का मतलब है कि जो उत्तर प्रदेश पीसीएस का प्री का परीक्षा है वो आपका 27 अक्टूबर 2024 को होने वाला है, दिन रविवार को। तो 27 अक्टूबर को आपका कौन सा पेपर होने वाला है? उत्तर प्रदेश पीसीएस प्री का, ठीक है। जो आपका पीसीएस पेपर होता उसका पे, पे, मतलब पेपर होने वाला है प्री का, प्रारंभिक परीक्षा। एक सत्रह नंबर वाला आप देखेंगे, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का जो प्रारंभिक परीक्षा प्री परीक्षा होने वाला है वो 22 दिसंबर को होने वाला है। तो ये दो डेट याद रखिएगा, 27 अक्टूबर 2024 और 22 दिसंबर 2024, ठीक है। तो ये दोनों आप अपने दिमाग में रख लीजिए, क्योंकि इन दोनों को अगर आप देखेंगे लगभग सिलेबस 90 क्या एट मतलब 80-90 परसेंट सेम ही है प्री का, ठीक है। तो आप दोनों लेकर चलेंगे। और दूसरी बात ये हुआ कि थोड़ा सा अपने पढ़ने के जो आपका पढ़ने का मतलब ये टाइमिंग है उसको थोड़ा सा इंक्रीज कर दीजिए पहले की अपेक्षा, ठीक है। तो हमारे चैनल पर भी आप सबको दोनों ही परीक्षा के से संबंधित सभी सिलेबस सभी कुछ कंप्लीट करवाया जाएगा और कंप्लीट करवाया जा भी रहा है, ठीक है। तो घटना चक्र जो हम कंप्लीट करवा रहे हैं वो तो कंप्लीट करेंगे ही, और अदर चीज़ें हम प्रारंभिक परीक्षा से रिलेटेड लेकर आ रहे हैं, ठीक है। एक बात और मैं कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर जो दोनों अगर पेपर का ये ये वाला ट्वेल्व नंबर और सेवनटीन नंबर का अगर दोनों का पोस्ट अगर देखेंगे तो वो ये पेपर होने तक आपका एक हज़ार प्लस पोस्ट होने की संभावना है, ठीक। एक हज़ार प्लस पोस्ट हो जाएगा दोनों अगर मिला दिया जाए। जब तक पेपर होगा, जब तक मतलब प्री जब तक होगा तब तक तो बढ़ता ही रहता है। तो आप सब मेरी बात मानिए, एकदम सब कुछ छोड़ के इन दोनों पेपर पे लग जाइए। और सिलेक्शन बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, मतलब कुछ ही मेहनत करना पड़ेगा। आप इतने दिन से मेहनत कर ही रहे हैं तो आपको थोड़ा सा ही मेहनत करेगा करें करना पड़ेगा, ठीक है। तो अपने आप खुद की स्ट्रेटजी बनाइए, खुद खुद को आप डिसिप्लिन में रखिए, किसी के कहने से नहीं, खुद को डिसिप्लिन में रखिए, खुद को देखिए मैं कितना घंटे पढ़ाई कर रहा हूँ और जो पढ़ाई कर रहा हूँ कितने अच्छे तरीके से कर रहा हूँ, वो इफ़ेक्टिव है कि नहीं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, आपको ये जानकारी देना था। इस पीडीएफ को आप Telegram चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो अपनी आप थोड़ी सी थोड़ा सा और ज़्यादा आप स्टडी करिए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।